आप सभी का हमारे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर हार्दिक स्वागत है। मैं रोहित मिश्रा आप सभी को नमस्कार करता हूँ। आज मैं B.Sc जो हमारे थर्ड सेमेस्टर के स्टूडेंट्स हैं उनका जो सब्जेक्ट है फंडामेंटल ऑफ Entomology सेकंड, वो मैं आपको पढ़ाऊँगा। इसके अंतर्गत मैं आपको इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट पढ़ा रहा था, तो आज मेरा दूसरा लेक्चर है इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट का, जिसमें मैं आपको जो है वो प्रिंसिपल ऑफ IPM आज पढ़ाऊँगा। आज का जो मेरा टॉपिक है वो कृषि एकीकृत कीट प्रबंधन के सिद्धांत। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण टॉपिक है। इससे अक्सर आपके कम आपके जो है वो एकेडमिक में B.Sc थर्ड सेमेस्टर में यूनिवर्सिटी के एग्ज़ाम्स में आपसे क्वेश्चन जो है वो पूछे जाते रहते हैं। तो ये बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक है, इसको आप बिल्कुल ध्यान से पढ़ेंगे एक एक स्टेप्स को, और कोई भी प्रॉब्लम होती है तो आप हमसे कमेंट्स के माध्यम से आप पूछ सकते हैं। तो जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे कि प्रिंसिपल्स ऑफ IPM, ये जो है प्रिंसिपल्स ऑफ IPM यानी कृषि कीट प्रबंधन के आपके एकीकृत समन्वित कीट प्रबंधन के सिद्धांत, इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट प्रिंसिपल। तो जो आपका IPM है उसका जो प्रिंसिपल है वो कई स्टेप में जो है वो उसको बांटा गया है। तो आप जैसा कि स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, पहला जो स्टेप है उसका, पहला जो प्रिंसिपल्स है वो है प्रिवेंशन, ठीक है ना। प्रिवेंशन का मतलब होता है रक्षण। तो जैसा कि आपको मैं बता चुका हूँ कि principle prevention is better than cure, यानी जो है रोकथाम के उपाय जो होते हैं वो रक्षण से कहीं बेहतर होते हैं। तो यानी जो भी आप कीट एवं रोग का नियंत्रण करते हैं उसके पहले ही अगर आप सजग रहते हैं, यानी बीमारियों को आने के पहले ही अगर हम अलर्ट रहते हैं, हम प्रिवेंशन रखते हैं अपनी फसल में, तो बीमारियों का और या कीट कीटों का आक्रमण हमारी फसल पे नहीं हो पाता है। यानी हम पहले से अगर अलर्ट रहें, पहले से ही सजग रहें, तो कीट एवं रोग का जो है वो प्रभाव हमारी फसलों पे नहीं हो पाएगा। अगर समय से हम अपनी फसल की देख रेख करें, उसकी जो है वो साफ़ सफाई रखें, उसका सही जो है वो मॉनिटरिंग करते रहें, तो फसल कीटों पे जो है वो हमारी फसल जो है वो कीटों एवं रोगों से बच सकती है। तो अगर हम पहले से ही अलर्ट रहेंगे तो कीट एवं रोग का फसल पे प्रभाव नहीं होगा, और होगा भी तो इतना ज़्यादा मात्रा में आर्थिक रूप से हैं फसलों को नुकसान जो है वो नहीं पहुंचा पाएगा। तो इसलिए प्रिवेंशन जो है वो काफ़ी महत्वपूर्ण सिद्धांत होता है। मैं अभी अंदर इसको डिटेल में आपको पढ़ाऊंगा। दूसरा जो हमारा प्रिंसिपल है मॉनिटरिंग। तो मॉनिटरिंग जो है वो कोई भी किसान है, फार्मर्स है, तो वो अपने समय समय पर अपने खेतों की मॉनिटरिंग करता है। मॉनिटरिंग का मतलब होता है निरीक्षण करना। तो जैसे हम अगर समय समय पर मॉनिटरिंग कर रहे हैं अपने क्रॉप की, तो हमको कीट एवं रोगों का प्रभाव का पता चलता रहता है। अगर थोड़ा भी हमारी फसल पे जो है वो कीट एवं रोग का प्रभाव होता है तो हम मॉनिटरिंग अगर कर रहे हैं तो तुरंत उसके उपाय हम विकसित कर लेंगे और समय से उसका प्रबंधन कर लेंगे, जिससे ज़्यादा आर्थिक रूप से हमको नुकसान जो है वो नहीं उठाना पड़ेगा। तो इस प्रकार से मॉनिटरिंग करने से समय से हमको कीट एवं रोगों के प्रभाव की जानकारी जो है वो प्राप्त हो जाती है। ठीक है, तो मॉनिटरिंग भी बहुत महत्वपूर्ण जो है हमारा प्रिंसिपल है। तीसरा जो है वो डिसीजन। तो जब हम कीट एवं रोग का प्रभाव हमारी फसलों पर देखा जाता है तो दूसरी चीज़ होती है डिसीजन लेना। ठीक है ना, हम क्या निर्णय लेते हैं। निर्णय में ही बात आती है कि हम किस प्रकार के प्रबंधन का उपाय करेंगे। निर्णय के अंतर्गत क्या आता है कि हम कीट एवं रोगों को प्रबंधन करने के लिए, उनको नियंत्रण करने के लिए किस प्रकार के विधियों को अप्लाई करें अपने फील्ड में। जैसे कई प्रकार की विधियाँ होती हैं, रासायनिक विधि होती है, जैविक विधि होती है, भौतिक विधि होती है, ठीक है, और जो है वो कल्चरल मेथड होता है यानी व्यवहारिक विधि होती है। तो हम इन सभी विधियों को डिसीजन के अंतर्गत निर्णय लेते हैं कि किस विधि को हमको अप्लाई करना है। ठीक है ना, तो सबसे पहले हमको कई विधियों को अप्लाई करना चाहिए। जो अन्य विधियां हैं, जैसे जैविक विधि आपकी हो गई, व्यवहारिक विधि हो गई, भौतिक विधि हो गई। अगर ये विधियां फेल होती हैं तब लास्ट में हमको रसायनों का उपयोग ही फसल पे करना चाहिए। तो इसमें आता है आपका डिसीजन। तो डिसीजन मेकिंग भी काफ़ी महत्वपूर्ण सिद्धांत होता है IPM का। तो चौथा जो होता है वो preference of non chemical method, यानी जो अन्य विधियां हैं जैसे आपकी भौतिक विधियां, रासायनिक विधियां, तो ये जितनी भी हमारी भौतिक विधियां, जैविक विधियां एवं व्यवहारिक विधियां होती हैं, इन सब का पहले हमको प्रयोग करना चाहिए। और ये विधि जो है अगर सफल नहीं हो पाती हैं तभी हमको रसायनों का उपयोग करना चाहिए, क्योंकि जो केमिकल्स होते हैं, रसायन होते हैं, ये हमारी फसल को, फसल में दुष्प्रभाव इनका होता है। साथ साथ ही हमारे पर्यावरण के लिए, वातावरण के लिए, वातावरण में रहने वाले तमाम प्रकार के जीवों के लिए भी जो है घातक होती हैं। तो हमको सबसे पहले अन्य विधियों का प्रयोग जो है वो करना चाहिए, जितने भी नॉन केमिकल्स मेथड होते हैं। तो ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण जो है वो प्रिंसिपल होता है। पांचवा जो होता है वो स्पेसिफिक मेजर्स होते हैं। कई प्रकार के जो है वो, जो है वो स्पेसिफिक मेजर के अंदर जो है वो तो हम विधियों का उपयोग कर रहे हैं कीट एवं रोगों को नियंत्रण करने के लिए, उसके क्या साइड इफ़ेक्ट्स हैं, क्या इफेक्ट हो रहा है, कितना प्रभाव हो रहा है, इस सब का मेजरमेंट जो है वो स्पेसिफिक मेजर्स में हम लेते हैं। उसके बाद छठवीं जो हमारा प्रिंसिपल है वो नेसेसरी लेवल होता है, मतलब कौन सा जो है वो जो है वो आवश्यक लेवल होता है, जैसे जो है इंटीग्रेटेड इकोनॉमिक थ्रेशोल्ड लेवल और इकोनॉमिक तो जो है वो इंजरी लेवल। तो जितने भी ये नुकसान पहुंचाने वाले लेवल हैं, इसका हम मेजरमेंट किसके अंतर्गत करते हैं, इसका हम नेसेसरी लेवल में। तो जितने आवश्यक जो लेवल है, जब हमारी फसल को आर्थिक नुकसान होने वाला हो तभी हमको जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो उसके नियंत्रण करने का उपाय जो है वो देखना चाहिए। नहीं तो हमको अगर आर्थिक दहलीज स्तर के अंदर ही है तब हमको जो है वो विशेष रूप से नियंत्रण की आवश्यकता जो है वो नहीं होती है। तो इसमें ये काफ़ी महत्वपूर्ण सिद्धांत होता है। अगला जो हमारे प्रिंसिपल होता है avoid resistance of the pest.
यानी हम फसल को ऐसा तैयार करें, प्रतिरोधक क्षमता फसलों में इस प्रकार से विकसित करनी चाहिए जिससे वो कीटों एवं रोगों से जो है वो लड़ सकें, कीटों एवं रोगों का प्रभाव फसल पे ना होने पाए। तो ऐसा जो है उसके अंदर हमको प्रतिरोधक क्षमता को विकसित करना चाहिए जिससे हमारी फसल जो है वो अवॉइड कर जाए जो है वो कीट एवं रोगों का। अगर कीट एवं रोगों का प्रभाव हमारी फसलों पर होता भी है तो उतना ज़्यादा आर्थिक रूप से जो है वो ना नुकसान पहुंचाए, इस योग्य हमको फसलों को, बीजों को जो है वो तैयार करना चाहिए। इसके बाद बात आती है डॉक्यूमेंटेशन एंड असेसमेंट, यानी असेसमेंट का मतलब क्या होता है कि किस प्रकार से जो है वो हमको डॉक्यूमेंटेशन तैयार करना चाहिए। सबसे आ, लास्ट में क्या मेथड है, प्रिंसिपल है कि जितने भी फसल पे हमारे कीट एवं रोगों का प्रभाव हुआ है उसका हमको समय समय पर असेसमेंट करना चाहिए। लास्ट मेथड में हमको असेसमेंट करने से ये पता चलता है कि हमारी फसलों पे कितना नुकसान हुआ है, कितना परसेंट लॉस हुआ है, कितना परसेंट प्रॉफिट हुआ है। तो असेसमेंट टाइम टाइम टू जो है वो करते रहना चाहिए इसका जो है वो। तो ये सारे जो है वो काफ़ी आपके इम्पोर्टेंस जो है प्रिंसिपल होते हैं जो एक एक आपको जो है मैं डिटेल में बताऊंगा। तो इसके बाद जो है वो तो प्रिंसिपल ऑफ IPM में मैं आपको डिटेल से बताना चाहूँगा। पहला जो आपका प्रिंसिपल्स है वो है आपका आ, जो है वो रोकथाम और दमन, ठीक है ना। रोकथाम और दमन में क्या होता है कि जो है वो आपका किस प्रकार से हम उसका जो है वो रोकथाम करें। तो रोकथाम का मतलब ये होता है कि हम जो है वो रोगों का प्रभाव फसलों पे ना होने दें। रोकथाम के अंतर्गत ये आता है कि जैसे हम फसल चक्र को जो उचित क्रम में परिवर्तित करें, जैसे फसलों को हेर फेर कर बोना, ये आता है रोकथाम में। जैसे फसलों को समय से बोना, ठीक है, खेत की साफ सफाई रखना, जैसे खेत पे जो अवांछनीय खरपतवार उगे होते हैं वो जो है वो कीटों एवं रोगों को शरण देने काम करते हैं, उससे फसल को बचाना। तो ये सारे कई उपाय होते हैं जो अच्छी तरह से अगर हम उपयोग करते हैं तो हमारी फसलों पे कीट एवं रोग का प्रभाव नहीं होने पाता है। जैसे मान लीजिए एक डिजीज़ होता है शुगर केन का, red rot disease of sugar cane, गन्ने का लाल सड़न रोग। इसके जो पैथोजेंस होते हैं वो हमेशा जो है वो मिट्टी में बने रहते हैं और जब फसल की कटाई हो जाती है तो इसके पैथोजेंस मिट्टी में बने रहते हैं और फिर अगले वर्ष जब हम गन्ने की फसल को लेते हैं तो फिर से वो पैथोजेंस गन्ने पे आ जाते हैं और उस रोग से जो है फसल को प्रभावित कर देते हैं। तो इससे बचने के लिए क्या करना चाहिए, हर साल हमको गन्ने की फसल एक ही खेत में ना लेकर के जो है वो खेत में दूसरी फसल को लेना चाहिए। जैसे गन्ना ले रहे हैं तो अगले वर्ष उसमें आलू उगा दें, मक्का उगा दें, तो इससे क्या होता है जो रेड रॉट डिजीज़ का डिजीज़ साइकिल होता है वो टूट जाता है और टूटने से क्या होता है कि जो है वो उसके पैथोजेंस नष्ट हो जाते हैं और फिर हम गन्ने की फसल लेते हैं तो उसका प्रभाव नहीं होना चाहिए। तो इस प्रकार से फसलों को हेर फेर कर बोना चाहिए। इसी प्रकार कई फसलें हैं जैसे आलू हैं, आपका सरसों है, इनको समय में परिवर्तन, चना है, इनके समय में परिवर्तन करके कई प्रकार के रोगों से फसल को बचाया जा सकता है, कीटों से फसल को जो है वो बचाया जा सकता है, ठीक है ना। तो इस प्रकार से फसलों के फसल चक्र में परिवर्तन करके रोगों से नियंत्रण हम कर सकते हैं। या फिर कई प्रकार से जो है वो कृषि मशीनरियों को साफ सफाई रखना चाहिए। जो जितने एग्रीकल्चर इक्विपमेंट हम फसल में यूज़ करते हैं, चाहे कटाई करने वाले यंत्र हो, चाहे बुआई करने वाले, चाहे थ्रेसिंग करने, उसको साफ़ सुथरा रखना चाहिए, जिससे कीटों का प्रकोप जो है वो अन्य फसलों पर रोगों का प्रकोप ना होने चाहिए, ठीक है ना। तो ये कई प्रकार के रोकथाम के उपाय होते हैं जिससे हम फसल को बचा सकते हैं। तो आप जैसे देख रहे हैं कि संभावना कम करने के उपायों को अपनाना ही रोकथाम है, ठीक है। कीट की घटना की संभावना को कम करने के उपायों को अपनाना ही रोकथाम है, ठीक है ना। यानी कीट के प्रभाव को कम करना ही, उसके प्रभाव को कम करना ही रोकथाम के उपाय जो है वो होते हैं। दमन से कीटों का प्रभाव कम हो जाता है और विभिन्न तकनीकों को लागू करके रोकथाम और दमन जो है वो किया जा सकता है। इसका स्क्रीनशॉट आप लोग ले लीजिएगा। इसके बाद जो है वो यह स्वच्छता उपायों द्वारा हानिकारक जीवों को प्रसार को रोकने की एक विधि होती है। तो जो रोकथाम या दमन होता है वो स्वच्छता के उपायों को करके उनको हम कीट एवं रोगों को प्रभाव को फसलों को बचा सकते हैं। स्वच्छता में आता है खरपतवारों की स्वच्छता हो गया, जितने भी मशीनरी का उपयोग कर रहे हैं उसकी स्वच्छता हो गया, तमाम प्रकार की स्वच्छता से ये इसका जुड़ाव होता है। और रोकथाम और दमन के तरीकों में से एक फसल चक्र है, यहाँ पर कीटों के जीवन चक्र को तोड़ सकता है, ठीक है ना। तो रोकथाम दमन के तरीकों के द्वारा जो है वो फसल चक्र में परिवर्तन करके कीट एवं रोगों के जीवन चक्र को जो है वो तोड़ करके फसल को प्रोटेक्शन जो है वो प्रदान कर सकता है। स्क्रीनशॉट आप ले लेंगे इसका। इसके बाद जो है वो रोकथाम और दमन में पर्याप्त खेती तकनीकों का उपयोग भी ही शामिल होता है। तो जैसे कई प्रकार की जो है वो रोकथाम के अंतर्गत जो है वो कई प्रकार की तकनीकियाँ होती हैं, टेक्नोलॉजी होती हैं, जिसका उपयोग करके कीट एवं रोगों से फसलों को जो है वो बचाया जा सकता है। जैसे जो है वो बासी बीज तकनीक बुआई, बुआई के तरीके में परिवर्तन करके, घनत्व का बुआई कम बुआई करके, संरक्षित जुताई करके, छटाई और सीधी बुआई करके। तो कई प्रकार की कल्टीवेशन प्रैक्टिसेस होती हैं जिससे हम जिसको करके जो है वो कीट एवं रोगों से फसल को बचा सकते हैं। कल्टीवेशन प्रैक्टिसेस में आता है जैसे एक निश्चित दूरी में एक निश्चित क्रम में फसलों को बोना, एक नए स्पेस देकर बोना। जब हम एक निश्चित दूरी में फसलों को बोएंगे, लगाएंगे, तो हमारे खेत में फसलों के बीच में हवा का आवागमन अच्छा होगा, प्रकाश का आवागमन अच्छा होगा, तो कीट एवं रोग का फसल में प्रभाव कम होगा और हमारी फसल भी मजबूत होगी और ज़्यादा कल्ले निकलेंगे, बढ़ेगी और उत्पादन उससे ज़्यादा प्राप्त होगा, ठीक है ना। तो इस प्रकार से फसलों की डेंसिटी में परिवर्तन करके, फसलों का विरलीकरण करके, उनके घनत्व में परिवर्तन करके, कई प्रकार की जो है वो जुताई के क्रम में वो।
जो है वो बुआई कर, जैसे जीरो टिलेज विधि काफ़ी महत्वपूर्ण है गेहूं की फसल में। जीरो टिलेज विधि का उपयोग करके, संरक्षित कल्टीवेशन करके, संरक्षित जुताई करके, तो कई प्रकार की जो है वो कल्टीवेशन प्रैक्टिसेस हैं जिसको करके हम ज़्यादा से ज़्यादा उत्पादन ले सकते हैं और रोगों से, कीटों से फसल को जो है वो बचा सकते हैं। तो ये सारे आपके रोकथाम के अंतर्गत आते हैं। इस प्रकार से जो है वो हम जो है वो फसलों को ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो आपको कीटों से संरक्षित कर सकते हैं। स्क्रीनशॉट आप ले लेंगे। इसके बाद दूसरा जो है वो निगरानी। निगरानी क्या होता है? मॉनिटरिंग। तो मॉनिटरिंग अगर समय समय पर हम आ, खेतों की मॉनिटरिंग कर रहे हैं तो हम फसल को अपने कीटों से बचा सकते हैं। हानिकारक जीवों की निगरानी जहां भी उपलब्ध हो पर्याप्त तरीकों और उपकरणों द्वारा की जानी चाहिए। तो जहां समय समय पर जो है वो चाहे सारे उपकरण हों, चाहे वो हम देसी विधियां हों या अन्य विधियों के द्वारा हम समय समय पर खेतों की मॉनिटरिंग करते रहना चाहिए। मॉनिटरिंग से जो है वो कीटों एवं रोगों के प्रभाव की जानकारी जो है वो किसान को प्राप्त होती है। इसके बाद निगरानी जो है वो वैज्ञानिक रूप से सुदृढ़ चेतावनी के उपयोग, पूर्वानुमान और शीघ्र निदान प्रणालियों, पेशेवर पर योग्य सलाहकारों की सलाह आदि के माध्यम से की जा सकती है। तो निगरानी करने से क्या है कि हमको जो है वो कीटों एवं रोगों के प्रभाव की जानकारी होगी, जिससे हम क्या करेंगे कि हम उसके बारे में वैज्ञानिकों से जो है वो सलाह लेंगे, कृषि विशेष विषय विशेषज्ञ से सलाह लेंगे और उसके निदान की जो विधियां हैं, जो रोगों एवं कीटों के निदान की जो किसान की समस्याएं होंगी निगरानी करने से उसका निदान जो है वो प्राप्त करने की विधियों को विकसित करेंगे। यानी जब हम समय समय पर खेत का निरीक्षण करेंगे तो हमको जानकारी होगी अपने खेत की समस्याओं से, कीट एवं रोगों की समस्याओं से, तो हम वैज्ञानिकों द्वारा उसकी जो है वो सलाह लेंगे, पूछेंगे उनसे, फिर उसके निराकरण करेंगे, फिर जो वो सलाह देंगे उसी के अनुसार हम उसका जो है वो निराकरण करेंगे। तो ये फ़ायदा होता है हमारा निगरानी करने से। स्क्रीनशॉट आप ले लेंगे इसका। इसके बाद जो है फ्रांस और डेनमार्क जैसे कई देशों में इस निगरानी और पूर्वानुमान तकनीकों को अपनाया जा रहा है। तो कई सारे जो विकसित देश हैं जहाँ पर खेती बड़ी मात्रा में की जाती है, ऑस्ट्रेलिया, जापान, फ्रांस और आपके जो है वो तमाम प्रकार के जो है वो डेनमार्क, इन सब कंट्रीज़ में जो है वो निगरानी जो प्रणाली है उसको काफ़ी मात्रा में अपनाया जा रहा है। तीसरा जो डिसीजन मेकिंग मैंने आपको बताया था, यानी निर्णय लेना। तो निर्णय लेना काफ़ी महत्वपूर्ण जो है वो महत्वपूर्ण सिद्धांत है आपका IPM पे। तो निगरानी के परिणामों के आधार पर निर्णय जो है वो लिया जाता है, ठीक है ना। जब हम मॉनिटरिंग करेंगे खेत पे तब हम देखेंगे कि कीट एवं रोगों का कितना हमारे खेत पे प्रभाव है। अगर प्रभाव है तो हम डिसीजन तुरंत लेंगे कि हमको क्या करना है, कौन सी जो है वो उसके निदान की कौन सी विधियों को अपनाना है। यानी डिजीज़ कंट्रोल एंड मैनेजमेंट के लिए, इंसेक्ट कंट्रोल एंड मैनेजमेंट के लिए कौन से मेथड्स को जो है वो क्रॉप में हमको अप्लाई करना है। तो इसके अंतर्गत हम IPM अधिकांश मामलों में सीमा आधारित हस्तक्षेप पर जो है वो ध्यान केंद्रित करता है।
तो इस प्रकार से IPM जो होता है वो कई प्रकार के जो है वो उसकी सीमाएं होती हैं, वो अपने किस प्रकार से कीट को नियंत्रण करना है, ये सारा जो है वो किस प्रकार की विधियों को अपनाना है, ये सारी चीज़ें हम डिसीजन मेकिंग के अंदर जो है वो पढ़ते हैं। इसमें थ्रेशोल्ड परिभाषित कीट घनत्व तो जनसंख्या स्तर इसके पार होने पर प्रबंधन जो है वो होना चाहिए। तो एक जो लेवल होता है ETL, economic threshold level, अगर इकोनॉमिक थ्रेशोल्ड लेवल पर पहुंच गया है, आर्थिक दहलीज स्तर पर कीट का प्रभाव फसल में पहुंच गया है, तो हमको नियंत्रण की विधियों को विकसित करना है, ये हमको डिसीजन में लेना है। जो भी नियंत्रण के उपाय हैं उसको हमको विकसित कहाँ पर किया जाता है, ETL level पर, इकोनॉमिक थ्रेशोल्ड लेवल पर। जो आपका आर्थिक दहलीज स्तर होता है वहाँ पे हमको जो है वो ये निर्णय लेना होता है कि हमको कीट एवं रोगों का नियंत्रण फसल में करना है। इसके पश्चात जो है वो हालांकि अधिकांश मामलों में सीमा को परिभाषित करना मुश्किल है और सहिष्णु प्रजातियों के मामलों में हस्तक्षेप का निर्णय सामान्य टिप्पणियों पर जो है वो आधारित होता है। ठीक है, हमें यह भी पता होना चाहिए कि किसी भी प्रकार का निर्णय लेने से पहले विशिष्ट फसलों, कीट जीवन चक्र, जलवायु स्थिति आदि का भी जो है वो विचार कर लेना चाहिए। यानी हम जो भी निर्णय ले रहे हैं, नियंत्रण विधियों को जो भी अपना रहे हैं, हमको सबसे पहले जो है वो ये ध्यान देना चाहिए कि वहाँ की जलवायु कैसी है, वहाँ का मौसम कैसा है, वहाँ पर जो है वो कीट कौन सा है, कीट का जो जीवन है वो किस प्रकार का है, कंप्लीट है कि इनकम्प्लीट लाइफ साइकिल है, किस प्रकार का उसका जीवन चक्र है, वहाँ का मौसम कैसा है, जलवायु कैसा है, इन तमाम चीज़ों को देखते हुए जो हमारे नियंत्रण उपाय हैं उसको जो है वो विकसित जो है वो करना चाहिए। ये किसके अंतर्गत आता है, डिसीजन मेकिंग के अंतर्गत आता है। इसके पश्चात जो गैर रासायनिक विधियां हैं यानी नॉन केमिकल्स मेथड्स हैं उसको भी जो है वो विकसित करना चाहिए। तो गैर रासायनिक विधियों का यानी जब सारी विधियां फेल हो जाती हैं, अन्य विधियां जो है वो उतनी कारगर न रह जाएं, तो फिर जो है हमको तभी रसायनों का उपयोग करना चाहिए। तो ज़्यादा से ज़्यादा हमको अपने फसल में कीट एवं रोगों को, कीट एवं रोगों का प्रबंधन करने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो गैर रासायनिक जो है वो नॉन केमिकल्स मेथड का जो है वो यूज़ करना चाहिए। नॉन, नॉन केमिकल्स मेथड कौन कौन से होते हैं, जैसे फिजिकल मेथड हो गया, बायोलॉजिकल मेथड हो गया, आपका जो है वो, अ, कल्चरल मेथड्स हो गया, अन्य विधियां हो गई। तो ज़्यादा से ज़्यादा हमको नॉन केमिकल्स मेथड्स का यूज़ करना चाहिए, अ, क्रॉप को प्रोटेक्शन प्रदान करने के लिए, किससे, डिजीज़ एंड इंसेक्ट से। तो इंसेक्ट और डिजीज़ को मैनेजमेंट करने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा नॉन केमिकल्स मेथड का यूज़ करना चाहिए। ठीक है, नॉन केमिकल मेथड से physical method, biological method, cultural method, अन्य मेथड। ठीक है, तो इस प्रकार से जो है वो फसल को बचाने का प्रबंध जो है वो करना चाहिए। तो क्योंकि गैर रासायनिक विधियाँ जो है वो, वो हमारे लिए इको फ्रेंडली होती हैं। तो इस प्रकार से जो गैर रासायनिक तरीकों से संतोषजनक परिणाम मिल सकते हैं तो उन्हें रासायनिक तरीकों की तुलना में प्राथमिकता दी जानी चाहिए। ठीक है, जो गैर रासायनिक विधियां हैं उसको जो है वो पहली प्राथमिकता दी जानी चाहिए, क्योंकि रासायनिक विधियाँ अक्सर जो है वो टिकाऊ नहीं होती हैं और अधिक समस्याएं पैदा करती हैं। तो गैर रासायनिक विधियों को हमेशा प्राथमिकता जो है वो देना चाहिए, क्योंकि वे कम जैविक और पर्यावरणीय होती हैं। जैसा कि मैं बताया, जो जो गैर रासायनिक मेथड्स होते हैं, जो बायोलॉजिकल मेथड होते हैं, वो हमारे पर्यावरण के लिए अच्छे होते हैं। जो हमारे जीव जंतु हैं पर्यावरण में लाभदायक जीव हैं, उनके लिए भी जो है वो अच्छी होती हैं, उनको प्रोटेक्शन प्रदान करती हैं। जो हमारे मित्र कीट होते हैं, जो हमारे फसल के उत्पादन को बढ़ाने में सहायक होते हैं, जो हमारे शत्रुओं, जो शत्रु कीट हैं उनकी संख्या को नियंत्रित करते हैं, उनको भी जो है वो संरक्षण प्रदान करती हैं जो गैर रासायनिक विधियाँ होती हैं। तो हमारी जब मित्र कीट जो है वो सुरक्षित रहेंगे तो हमारे शत्रुओं कीट की जो शत्रु कीट है उनकी संख्या जो है वो कम हो जाएगी, ठीक है। तो हमारा नेचुरल कंट्रोल होता रहेगा। तो ये एक प्रकार से हमारे वातावरण के लिए अच्छा होगा, हमारा पर्यावरण के लिए अच्छा होगा। तो ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो नॉन केमिकल्स मेथड का जो है वो प्रयोग हमको फसल नियंत्रण में करना चाहिए। तो इसके बाद जो है वो खतरों के साथ अधिक टिकाऊ होती हैं। तो ये जो नॉन केमिकल्स मेथड होती हैं, ये जो है वो इससे ज़्यादा डेंजरस प्रभाव नहीं होता है। ये हमारे फसल के लिए, हमारे पर्यावरण के लिए इको फ्रेंडली होती हैं और ज़्यादा से ज़्यादा सस्टेनेबल होती हैं, यानी टिकाऊ होती हैं। इसके बाद जो नॉन केमिकल्स मेथड होते हैं वो मृदा सौरीकरण और जैविक नियंत्रण जो है वो शामिल होते हैं। तो जो नॉन केमिकल्स मेथड हैं उसके अंतर्गत क्या आता है, जैसे आपका जो है वो मिट्टी के जो है वो जांच करानी चाहिए, उसी मात्रा में उसको पोषक तत्व देना चाहिए। जो सौरीकरण है, आपको जब मई जून के महीने में खेत की गहरी जुताई कर देना चाहिए। तो गहरी जुताई करने से क्या होता है कि जब सूर्य के प्रकाश उस पर पड़ता है तो जो र, जो रोग फैलाने वाले कारक होते हैं, पैथोजेंस होते हैं और जो कीट होते हैं आपके मिट्टी के अंदर, वो सारी ऊपरी सतह पे आ जाते हैं और जब सूर्य की तेज़ किरणों के प्रभाव से जो है यूवी लाइट से जो है वो नष्ट हो जाते हैं, जिससे हमारी मिट्टी जो है वो स्टरलाइज हो जाती है, सोलराइज हो जाती है और इस पर कीट एवं रोगों का प्रभाव जो है वो नहीं हो पाता है। तो मृदा जनित जितने भी रोग होते हैं, कीट होते हैं, वो सब जो है वो नष्ट हो जाते हैं। इसके अलावा कई प्रकार के जो है वो आपके बायो एजेंट्स होते हैं, आपके उसका प्रयोग करना चाहिए। कई लार्वल पैरासाइट पैरासाइट्स होते हैं, प्रेडिएटर्स होते हैं, आपके बायो इंग्रेडिएंट होते हैं, वो आपके प्लांट जो है वो प्लांट एक्सट्रैक्ट होते हैं, जिसका आप जैविक चीज़ों का प्रयोग जो है वो फसलों को कीट रोग को नियंत्रण के लिए जो है वो किया जाता है। इसके बाद जो अगले जीवित प्राकृतिक शत्रुओं का उपयोग प्राकृतिक गैर रासायनिक जो है वो जैविक हस्तक्षेप विधियों में से एक है। तो कई प्रकार के नेचुरल एनिमीज होते हैं जिनका हम जो है प्रयोग आपके बायोलॉजिकल मेथड के अंतर्गत करते हैं। इसी प्रकार से जैविक, भौतिक और पारिस्थितिक तरीके जो है इसके अंतर्गत जो है वो शामिल होते हैं। क्या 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 होते हैं? जैविक, भौतिक और पारिस्थितिक तरीके जो है वो शामिल होते हैं। इसका स्क्रीनशॉट आप ले लीजिए।
इसके बाद जो है जो पांचवी विधि है वो पेस्टिसाइड सिलेक्शन, यानी पेस्टिसाइड सिलेक्शन में कीटनाशक का चयन। तो जो भी हम पेस्टिसाइड का मतलब होता है जो कीट को किल करे, यानी जो कीट को मारता है वो हो गया आपका कीटनाशक या पेस्टिसाइड। तो IPM कीटनाशकों के उपयोग से जो है वो पूरी तरह परहेज जो है वो नहीं करता है। तो इंटीग्रेटेड जो पेस्ट मैनेजमेंट होता है, IPM होता है, ये जो आपके पेस्टिसाइड्स हैं उनका परहेज नहीं करता है, किंतु ये कहता है कि इसको एक सीमित मात्रा में उपयोग किया जाए, सभी विधियों को मिला करके जो है वो रसायनों का जो है वो उपयोग कम से कम किया जाए, या फिर जो है वो जैविक विकल्पी पर तरीकों का उचित उपयोग नहीं किया जाता तो कीट नियंत्रण के लिए कीटनाशकों का उपयोग जो है वो किया जाता है। तो जब जैविक विधियां फेल हो जाती हैं, जैविक विधि सही से कारगर नहीं होती है, या कीट का इतना ज़्यादा प्रभाव हो चुका है कि अब जैविक विधि से नियंत्रण नहीं हो पाएगा, तो उस द, उस, उस जो है वो समय आपको जो है वो रसायनों का उपयोग करना जो है वो आवश्यक हो जाता है। जब जैविक तरीके फेल हो जाएंगे तो रसायनों का उपयोग करना ही पड़ेगा। रसायन ही एक विकल्प बचता है जो आपकी फसल को बचा सकता है, तो मजबूरी में फिर हमको रसायनों का उपयोग हल्का करना ही होगा। लेकिन IPM ये नहीं कहता कि बिल्कुल रसायनों का उपयोग नहीं करता है। IPM ये कहता है कि अन्य विधियों को ध्यान में रखते हुए एक सीमित मात्रा में ही रसायनों का उपयोग जो है वो किया जाना है, या फिर जो है वो हालांकि उपयोग किए जाने वाले कीटनाशक लक्ष्य के लिए यथासंभव जो है विशिष्ट होने चाहिए। यानी जो भी, जो भी आप कीटों को मारने के लिए पेस्टिसाइड, केमिकल पेस्टिसाइड का यूज़ कर रहे हैं, उसमें ये गुण होने चाहिए कि वो जो है वो अपने शत्रु को मार सके, यानी कीट को, रोग को जो है वो किल कर सके, उस पर अपना प्रभाव जो है वो दिखाने वाला होना चाहिए। ये नहीं कि रसायन का उपयोग भी कर दें और फसल में कीटों को ना मारे तो फिर जो है वो उतना हमारे लिए अच्छा नहीं होगा। तो उन्हीं रसायनों, जो रसायन अच्छे हों, अच्छे गुण वाले हों, जल्दी जो है अपनी प्रभाव, फसल पे अपना प्रभाव जो है वो दिखा सकें, उनका उपयोग हमको करना चाहिए। ठीक है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। कीटनाशकों से मानव स्वास्थ्य, गैर लक्षित मनुष्यों और पर्यावरण के लिए कोई खतरा जो है वो नहीं होना चाहिए। जो हमारे पेस्टिसाइड होते हैं वो पूरी तरह से इको फ्रेंडली होने चाहिए, उससे किसी प्रकार के जो है वो दुष्प्रभाव नहीं होना चाहिए, यानी ज़्यादा दुष्प्रभाव होने वाले पेस्टिसाइड का प्रयोग नहीं करना चाहिए, जिसका प्रभाव हमारी फसल पे और हमारे कीटों पे, हमारे पर्यावरण पे, हमारे जीव जंतुओं पे कम हो, उन पेस्टिसाइड को जो है वो प्रयोग जो है वो करना चाहिए। ज़्यादा जहरीले पेस्टिसाइड का यूज़ जो है वो कम करना चाहिए। जो छठवां हमारा प्रिंसिपल है, कीटनाशकों का उपयोग कम करें, यानी रिड्यूस ऑफ पेस्टिसाइड, यानी जो आपके पेस्टिसाइड्स हैं, केमिकल पेस्टिसाइड्स हैं, उनका कम से कम प्रयोग करना चाहिए।
और उनको जो है वो खुराक में कमी लानी चाहिए। यानी नहीं, ये नहीं कि थोड़ा सा भी कीट दिख जाए, थोड़ा सा तो लिए तुरंत गन, तुरंत जो है स्प्रे करना शुरू कर दिए। हाँ, अब उससे क्या होगा, आपका आर्थिक नुकसान होगा, पर्यावरण का नुकसान होगा, वातावरण में तमाम प्रकार के जीव जंतुओं को नुकसान होगा और कोई नियं-, विशेष उपाय नहीं होगा। तो एक सीमित मात्रा में ही पेस्टिसाइड का उपयोग करना चाहिए, ठीक है, और ज़्यादा से ज़्यादा हो सके कम मात्रा में करिए, सीमित मात्रा में करिए, ये होना चाहिए। हैं? इसके बाद जो है वो हस्तक्षेप के अन्य माध्यमों द्वारा समर्थित किए जाने की आवश्यकता जो है होती है। यानी कई प्रकार के जो है वो विधियों का उपयोग करना चाहिए और कम से कम मात्रा में जो है वो पेस्टिसाइड का यूज जो है वो क्रॉप पे करना चाहिए, ये विशेष रूप से जो है वो ध्यान देना चाहिए। अगला पॉइंट है, यह कीटनाशकों के दुष्प्रभाव को कम करने में मदद करता है। यानी जो आपके पेस्टिसाइड होते हैं उसके दुष्प्रभाव को कम करने में हमारी हेल्प करता है। और कीटनाशकों कम उपयोग से तात्पर्य कीटनाशकों की आवृत्ति और खुराक में कमी से होती है। यानी कीटनाशकों की जो आवृत्ति होती है, जो इनकी फ्रीक्वेंसी होती है, उसको कम करने से इसका मतलब जो है वो होता है। सातवां जो प्रिंसिपल है, प्रतिरोधी रणनीतियाँ, एंटी रेजिस्टेंस स्ट्रेटजीज। यानी प्रतिरोधी रणनीतियों के अंतर्गत क्या आता है कि फसल को इस प्रकार से प्रतिरोधी बनाना चाहिए कि उस पर कीट एवं रोग का प्रकोप जो है वो ना होने पाए, कम से कम होना पाए। तो हमको बीजों के अंदर, फसल को अंदर ऐसे गुणों को विकसित करना चाहिए जिससे कीटों एवं रोगों से फसल जो है वो अपने आप को बचा सके, उस पर ज़्यादा उसका प्रभाव जो है वो ना होने पाए। तो IPM जो है वो प्रतिरोध विरोधी गतिविधियों पर ध्यान केंद्रित करता है। कीटनाशकों के अव्यवस्थित और बेतरतीब उपयोग में प्रतिरोध की समस्या पैदा करता है। तो जब हम प्रतिरोधी किस्मों को विकसित करेंगे, प्रतिरोधी प्रजातियों को विकसित करेंगे, पेड़ पौधों के अंदर, वनस्पति के अंदर, फसल के अंदर प्रतिरोधी गुण विकसित करेंगे तो कीट एवं रोगों का फसल पर जो है वो प्रभाव नहीं होने पाएगा। तो जब फसल पे प्रभाव ही नहीं होने पाएगा तो हमको ज़्यादा से ज़्यादा नियंत्रण की, कम से कम नियंत्रण जो है उसका करना होगा। यानी रसायनों का उपयोग कम करना होगा। किसी प्रकार के फसल पे कोई कीट एवं रोग का प्रभाव जब नहीं होगा तो कोई नियंत्रण करने की ज़रूरत ही नहीं होगी। तो प्रतिरोधी जो है वो, जो प्रतिरोधी क्षमता है ये विकसित करने के काफ़ी जो है महत्वपूर्ण लाभ जो है वो होते हैं। तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा फसलों में जो है वो विकसित करना चाहिए। स्क्रीनशॉट ले लीजिए। कीटों में प्रतिरोधक क्षमता विकसित हो गई है और कीटनाशकों के प्रयोग का उन पर कम असर होता है। तो अगर कीटों के अंदर जो है वो, कीटों के अंदर प्रतिरोधक क्षमता विकसित हो जाती है, किस प्रकार से हो जाती है? अगर हम किसी रसायन, किसी केमिकल्स का यूज़ बार-बार फसलों पे कर रहे हैं तो कीट जो होते हैं, जो उस फसल को हानि पहुंचाने वाले कीट होते हैं, उन पे हम बार-बार अप्लाई करते हैं तो उसके प्रति जो है कीट अपने अंदर जो है वो प्रतिरोधक क्षमता विकसित कर लेता है और उस रसायन का, पेस्टिसाइड का जो है वो प्रभाव उन कीटों पर जो है वो नहीं हो पाता है। तो इसलिए हमको बदल बदल के जो है अलग-अलग कीटनाशकों का प्रयोग जो है वो कम से कम मात्रा में जो है वो करना चाहिए। IPM क्या है, यह भी बड़ा कारण है कि यह जो जो है वो काफ़ी जो है वो महत्वपूर्ण कारण है। प्रतिरोधी रणनीतियों में अलग अलग कीटनाशकों के संयोजन का उपयोग शामिल है, जिनकी कार्रवाई के से के अलग अलग तरीके जिन्हें अलग अलग समय पर जो है वो लागू किया जाता है। तो जितने भी प्रतिरोधी रणनीतियाँ हैं उसमें कीटनाशकों के संयोजन का उपयोग जो है वो शामिल होता है। तो जितने भी आपके प्रतिरोधी रणनीतियाँ हैं उसमें कीटनाशकों का अलग अलग संयोजन किया जाना चाहिए। जैसे मान लीजिए जो प्रतिरोधी किस्में हैं उसमें रसायनों को जो है वो कम से कम प्रयोग किया जाता है। तो जो हमारी रेजिस्टेंस प्रजातियां हैं, रेजिस्टेंस प्रजातियां हैं उसमें कीटनाशकों को उपयोग करने की अलग अलग तरीके होते हैं, अलग अलग उसका संयोजन होता है, उसको भी जो है वो ध्यान में रखना चाहिए। इसके बाद हमारा जो आठवां जो है वो आ, हमारा पॉइंट है वो है इवैल्यूएशन यानी मूल्यांकन। मूल्यांकन ही इसको कहते हैं या फिर जो है वो इसको डॉक्यूमेंटेशन भी कहते हैं। तो इसमें क्या होता है कि मूल्यांकन IPM का कार्यक्रम का जो है वो काफ़ी महत्वपूर्ण पहलू होता है। मूल्यांकन कीटनाशकों के उपयोग के रिकॉर्ड रिकॉर्ड उसके प्रभाव और कई अन्य चीज़ों के आधार पर जो है वो किया जाता है। तो मूल्यांकन जो होता है वो सबसे लास्ट असेसमेंट होता है कि हम अंत में देखेंगे कि फसल में कितना जो है वो नुकसान हुआ कीटों के द्वारा और हमारा जो है वो रोगों के द्वारा। तो मूल्यांकन करके ये हमें पता चलता है कि कितना परसेंट लॉस हुआ हमारा, कितना हमने इसमें लागत लगाया, फसल को उगाने के लिए कितनी हमने इसमें लागत लगाई, कितने परसेंट हमने रसायनों पे खर्च किया, कितनी परसेंट जो है हमारी जो है वो लागत बैठी। तो इन सब का रिकॉर्ड किया जाता है और ये देखा जाता है कि कितना प्रतिशत हमारा कीट और रोगों से नुकसान हुआ फसल को। ये सारी चीज़ें आप जो है वो इवेल्युएशन के अंतर्गत जो है वो करते हैं। इसमें रिकॉर्ड, उसके कई प्रकार के रिकॉर्डों का उपयोग किया जाता है कीटनाशकों के उपयोग संबंधित, कब की कि कब कौन से कीटनाशक, कब कौन से कीटनाशक कितनी मात्रा में कितना हमने अप्लाई किया, इसका रिकॉर्ड भी देखा जाता है और इसके उपयोग प्रभाव और अन्य चीज़ों को आधार पर जो है वो किया जाता है। योजना के सुरक्षात्मक उपायों की प्रभावशीलता का अध्ययन करने और आगे की योजना बनाने के लिए मूल्यांकन आवश्यक होता है। यानी जो भी हम योजना बना रहे हैं फसलों में कीटों और रोगों को नियंत्रण करने की जो भी हम स्कीम को बना रहे हैं उसको कैसे कारगर बनाया जा सके और उनको कैसे प्रभावशील बनाया जा सके फसलों में, ये सब निर्णय हम हम मूल्यांकन के अंतर्गत जो है वो किए जाते हैं। जो भी हम रसायन का उपयोग कर रहे हैं, चाहे वो जैविक रसायन हो, चाहे वो केमिकल्स हो, जितने भी हम पेस्टिसाइड का यूज़ कर रहे हैं, चाहे वो केमिकल्स हों चाहे वो बायोलॉजिकल हों, वो कौन सी विधि ज़्यादा कारगर हुई है, उसी विधि को हमको ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ाना है। ये हम मूल्यांकन के अंतर्गत जो है वो निर्णय ले पाते हैं, ये मूल्यांकन के अंतर्गत हम जो है वो देख पाते हैं। जब हम किसी चीज़ का मूल्यांकन करते हैं वो जो है लास्ट में, भाई लास्ट में जैसे आप पढ़ाई कर रहे हो तो आपका मूल्यांकन कब होगा? जब आपका रिज़ल्ट आएगा। रिज़ल्ट में पता चलता है कितना हमने पढ़ा, उसी के अनुसार हमको नंबर मिले। तो मूल्यांकन में ये पता चलता है, अपने लेवल का पता चलता है किस लेवल पे हम हैं, कितना हमको और मेहनत करना है, ये सब चीज़ें हम जो है वो इवेल्युएशन में करते हैं। तो उसी प्रकार से फसल के इवेल्युएशन से मतलब है कि जब हम फसल का मूल्यांकन करते हैं तो हमको ये पता चलता है कि जिन भी रसायनों का उपयोग हमने किया, पेस्टिसाइड का उपयोग किया, जो तमाम विधियों को हम नियंत्रण करने में उपयोगी किया, कौन सी विधि ज़्यादा कारगर थी, कौन सी विधि ज़्यादा अच्छी थी, कौन सी विधि ज़्यादा सुटेबल थी, इन सबको हम जो है कैसे अप्लाई करें, क्या इसमें सुधार करें, कितना और हमको इम्प्रूवमेंट करना चाहिए, तो इन सब का हम जो है अध्ययन किसके अंतर्गत करते हैं, मूल्यांकन के अंतर्गत। तो मूल्यांकन काफ़ी जो है वो महत्वपूर्ण जो है इसका प्रिंसिपल जो है वो होता है। तो इस प्रकार से जो है वो मूल्यांकन काफ़ी महत्वपूर्ण जो है वो उसका चैप्टर होता है। इसको आप जो है वो स्क्रीनशॉट ले लेंगे। तो इस प्रकार से एक एक पॉइंट्स को आप ध्यान देंगे। तो ये जो है वो आठ, आठवां जो है वो सबसे लास्ट इसका प्रिंसिपल है। तो ये सारे जितने आठ प्रिंसिपल मैंने पढ़ाए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, महत्वपूर्ण है। तो ये एक एक टॉपिक्स को बिल्कुल आप ध्यान से पढ़ेंगे, एक एक स्टेप को आप ध्यान से पढ़ेंगे, तो ये सारे जो है आपको प्रिंसिपल हैं जो अभी तक मैंने आपको क्लास में बताया। नेक्स्ट क्लास में आपको मैं इसके आगे का जो टॉपिक होगा वो मैं पढ़ाऊँगा। आज की क्लास में बस इतना ही, फिर हम आपको नए क्लास में नए टॉपिक के साथ आपसे फिर मिलेंगे। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।